रजनी को बचपन से ही होली खेलने का बहुत शौक था, लेकिन उसे क्या पता था कि एक दिन उसकी ज़िंदगी से सारे रंग अचानक गायब हो जाएँगे। क्या हुआ था रजनी के साथ? ये जानने के लिए देखते हैं विधवा बहू की होली। घर में शहनाइयाँ गूंज रही थीं। रजनी की शादी रोहित के साथ होने वाली थी। रजनी और रोहित कॉलेज में एक साथ पढ़ते थे और वहीं दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया। पढ़ाई पूरी होते ही रोहित और रजनी ने अपने अपने परिवार को शादी के लिए मना लिया। सभी रस्मों और रीति रिवाजों के साथ रजनी और रोहित की शादी हो गई। शादी के बाद रजनी अपने ससुराल आ गई। रोहित आ, कुछ महीनों के बाद होली आने वाली है। माँ ने हमें घर बुलाए है। माँ कह रही थी कि शादी के बाद पहली होली हमें वहीं मनानी है और वहाँ मेरी सहेलियाँ भी आएँगी। आपको तो पता है ना कि मुझे होली खेलने का कितना शौक है।
हाँ रजनी, मम्मी जी ने हमें घर बुलाया है तो हम दोनों ज़रूर जाएँगे। आखिर ससुराल में मेरी पहली होली होगी। सालियों के साथ होली खेलने का अलग ही मज़ा आएगा।
इतना कहकर रोहित हंसने लगता है। सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था। लेकिन रजनी को क्या पता था कि होली से पहले ही उसकी दुनिया बेरंग होने वाली है। एक दिन रोहित अपने ऑफ़िस से घर लौट रहा था कि गाड़ी चलाते वक्त उसके सीने में तेज दर्द होने लगा और रोहित के हाथ से गाड़ी का कंट्रोल छूट गया। गाड़ी एक खंभे से जा टकराई। आसपास के लोगों ने रोहित को गाड़ी से निकालकर अस्पताल में भर्ती करवाया, लेकिन
आपके पति को मेजर हार्ट अटैक आया था। I am sorry, हम उन्हें बचा नहीं पाए।
डॉक्टर की बात सुनकर रजनी का दिमाग सुन्न हो गया। वो कुछ बोल नहीं पाई, लेकिन उसकी आँखों से बहते आँसू थमने का नाम ही नहीं ले रहे थे। घर में रोना धोना मचा हुआ था। रजनी पर तो दुखों का पहाड़ टूट पड़ा था, लेकिन उसकी सास मालती और ननद प्रीति रोहित की मौत के लिए उसे ही जिम्मेदार मानने लगे। रोहित की मौत के बाद से रजनी के प्रति मालती और प्रीति का व्यवहार बिल्कुल बदल गया। रजनी, ओ रजनी, कहाँ मर गई? जल्दी धरा। जी माँ जी, आपने मुझे बुलाया? माँ जी माँ जी, क्या लगा रखा है? तुझे दिखता नहीं कि घर में खाना नहीं बना है। मेरे बेटे को तो खा गई, अब हमें भी भूखा मारेगी क्या? माँ जी, आपके बेटे को मैंने नहीं मारा। अगर वो आपके बेटे थे तो मेरे भी पति थे। देखा माँ, भाभी की जबान कैसे कैंची की तरह चलती है। इन्हें तो भैया की मौत का जरा भी दुख नहीं है। रजनी के ससुर गजेंद्र मालती और प्रीति की बातें सुन रहे थे। रजनी के प्रति उनका बदला हुआ व्यवहार उन्हें परेशान कर रहा था।
प्रीति, तुम्हें अपनी भाभी के बारे में ऐसी बातें नहीं बोलनी चाहिए।
आ हा हा बेटी की गलती दिख गई आपको, लेकिन बहू ने मेरे साथ कैसे बदतमीजी से बात की वो नहीं दिखाई पड़ा आपको। लगता है रजनी ने आप पर भी कोई जादू कर दिया है, डायन कहीं की।
मालती, ये मत भूलो कि रजनी इस घर की बहू है। रोहित की मौत का दुख जितना हमें है, उतना ही उसे भी। बस, वो तुम दोनों की तरह अपने दुखों का मेला नहीं लगाती।
माँ, अब इस घर में भाभी के आगे हमारी कोई इज़्ज़त नहीं। देख रही हो पापा कैसे भाभी का पक्ष ले रहे हैं।
तुम दोनों माँ बेटी को जो करना है, करो। लेकिन मैं रजनी के साथ गलत नहीं होने दूँगा। क्या वादा किया था हमने उसके माता पिता से? यही ना कि हम उसे अपनी बेटी बनाकर रखेंगे। बेटी के साथ कोई ऐसा सलूक करता है क्या?
देखो जी, आप हमारे मामले में ना ही पड़ो तो अच्छा है। रजनी, तू यहाँ खड़ी खड़ी हमारी बातें सुन रही है। जा, जाके रसोई में जल्दी से खाना बना। रजनी रसोई घर में जाकर खाना बनाने लगी। इसी तरह धीरे धीरे दिन गुजर रहे थे और होली का त्योहार नज़दीक आ रहा था। एक दिन रजनी के पास उसकी कॉलेज की सहेली नताशा का फ़ोन आया। हाय रजनी। हाय नताशा, कैसी है तू? कैसी हो सकती हो? तुझे तो पता ही है कि मेरी दुनिया उजड़ गई है। रोहित के बारे में सुनकर मुझे बहुत दुख हुआ यार। तुम दोनों की जोड़ी कितनी प्यारी थी। न जाने किसकी नज़र लग गई। नताशा, होली का त्योहार नज़दीक आ रहा है। मैंने सोचा था कि शादी के बाद पहली होली रोहित के साथ खेलूँगी। कॉलेज के दिनों में तो होली के दिन मैं रोहित से कभी मिल ही नहीं पाती थी। I know, I am very sorry for you, लेकिन अब कर भी क्या सकते हैं? भगवान को शायद यही मंजूर था। रजनी नताशा से फ़ोन पर बात कर ही रही थी कि प्रीति चुपके से उसकी बातें सुनने लगती है और घर में आग लगाने की नई योजना बनाने लगती है। माँ, जब से भैया गए हैं, भाभी ना जाने हर समय फ़ोन पर किससे बातें करती रहती है। मुझे तो लगता है कि उनका शादी से पहले कोई अफेयर था। हाय राम, मुझे तो उस करमचली पर पहले ही शक था। हाँ माँ, भाभी किसी के साथ होली खेलने के बारे में बातें कर रही थी। अभी पति को मरे हुए एक साल भी नहीं बीता और वो कल मुही होली खेलेगी, उसे तो मैं बताऊँगी। होली का त्योहार आने दे। कुछ महीने बीत गए और होली का त्योहार भी आ गया। होली से ठीक दो दिन पहले रजनी की माँ का फ़ोन आया। रजनी बेटा, होली से पहले तू घर आ जा। लेकिन माँ, सासू माँ तो मुझे कभी वहाँ नहीं आने देंगी। कोई बात नहीं बेटा, मैं मालती बहन से बात करती हूँ। सुधा ने मालती को फ़ोन किया। नमस्ते बहन जी, वो रजनी बिटिया को होली पर यहाँ भेज देती तो अच्छा होता। अच्छा, रजनी को मायके भेज दूँ ताकि वो वहाँ अपने पुराने यार के साथ होली खेल सके? ये कैसी बात कर रही हैं आप बहन जी? मेरी बेटी ऐसी नहीं है। हमारा मुँह मत खुलवाओ बहन जी, हमें अच्छे से पता है कि आपकी बेटी कैसी है। रजनी कहीं नहीं जाएगी। और इस तरह मालती ने रजनी को होली पर मायके नहीं जाने दिया।
रजनी बहू, एक बात कान खोलकर सुन ले, मेरे जीते जी तू अब कभी होली नहीं खेलेगी। अगर मैंने रंग का एक धब्बा भी तेरी साड़ी पर देख लिया ना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। मालती की बात सुनकर रजनी की आँख भर आई। उसने रुंधे स्वर में मालती से कहा, मैं अब होली क्या खेलूँगी माँ जी? मेरी तो दुनिया ही बेरंग हो गई है। तभी वहाँ रजनी के ससुर गजेंद्र आ जाते हैं और मालती से कहते हैं,
मालती, रजनी की अभी उम्र ही क्या है? हम इससे इसकी खुशियाँ नहीं छीन सकते। इसे भी अपनी ज़िंदगी जीने का पूरा अधिकार है।
सुनो जी, मैंने जो कह दिया सो कह दिया। इस घर में वही होगा जो मैं कहूँगी। दो दिन के बाद होली का त्योहार भी आ गया। होली के दिन घर में सन्नाटा पसरा हुआ था। आस पड़ोस में सभी लोग होली खेल रहे थे, लेकिन रजनी सफ़ेद साड़ी में लिपटी अपनी ज़िंदगी के कोरे कागज़ को निहार रही थी। तभी उसके कानों में मालती की आवाज़ गूंज पड़ी। रजनी, ओ रजनी। जी माँ जी। माँ जी की बच्ची, तुझे पता नहीं है क्या कि आज होली है? घर में खुशियाँ नहीं मनाई जाएँगी, लेकिन त्योहार के रस्म तो पूरे करने ही पड़ेंगे ना। जा, रसोई में जाकर गुजिया बना ले। माँ, भाभी से कहो ना थोड़े से मालपुआ भी बना ले, मेरे कुछ दोस्त घर आने वाले हैं। रजनी मालती और प्रीति की बातें सुनकर ये सोच ही रही थी कि इन्हें तो रोहित की मौत का जरा सा भी दुख नहीं है। गुजिया और मालपुआ इनके गले से कैसे उतरेगा? तभी मालती ने कहा, यहाँ क्यों खड़ी है? रसोई में क्यों नहीं जाती? बेचारी रजनी अभी रोहित की मौत के गम से उबर भी नहीं पाई थी, लेकिन उसे होली के त्योहार पर मिठाइयाँ बनानी पड़ रही थी। वो मनी मन सोचने लगती है, रोहित को मालपुआ कितना पसंद था। आज अगर वो ज़िंदा होते तो उनके लिए ढेर सारा मालपुआ बनाती। रोहित की यादों में खोई हुई रजनी गुजिया और मालपुआ बनाने लगती है। शाम को प्रीति के कुछ दोस्त घर पर आते हैं। रजनी बहू, घर में मेहमान आए हैं, जाके उन्हें गुजिया और मालपुआ परोस दे। और हाँ, खबरदार जो तूने गुजिया और मालपुआ को हाथ भी लगाया। माँ जी, इन मिठाइयों को खाना तो दूर, मेरा इन्हें बनाने का भी मन नहीं था। आज मुझे रोहित की बहुत याद आ रही है। आज वो ज़िंदा होते तो हम दोनों खूब होली खेलते। ठीक है ठीक है, ज़्यादा इमोशनल ड्रामा करने की ज़रूरत नहीं है। जा, जाके मेहमानों को चाय और नाश्ता दे। रजनी अपने हाथों में मिठाइयों का ट्रे लेकर प्रीति के दोस्तों के पास जाती है। वे सभी ड्राइंग रूम में एक दूसरे को गुलाल लगा रहे थे। रजनी जैसे ही उनके पास गई, थोड़ा सा गुलाल उड़कर रजनी की साड़ी पर गिर गया। भाभी, आपको दिखाई नहीं देता कि यहाँ हम सब होली खेल रहे हैं? आपको यहाँ आने की क्या ज़रूरत थी? माँ जी ने मिठाइयाँ देने को कहा था, इसलिए मैं यहाँ आई हूँ। मिठाइयाँ देने आई हो या मिठाइयाँ देने के बहाने होली खेलने आई हो? आपको शर्म नहीं आती विधवा होकर होली खेलना चाहती हो?
अरे, क्या हुआ प्रीति? क्यों चिल्ला रही है? देखो ना माँ, भाभी हमारे साथ होली खेलने यहाँ आई थी। तभी मालती की नज़र रजनी की सफ़ेद साड़ी पर जाती है, जिस पर गुलाल का रंग लगा हुआ था। हाय राम, बेशरम, पति को मरे हुए एक साल भी नहीं हुआ और चली आई होली खेलने। ये आप क्या कह रही हैं माँ जी? आप ही ने तो कहा था कि प्रीति के दोस्तों को गुजिया और मालपुआ परोस दो। मुझसे ज़ुबान लड़ाती है। मालती ने सबके सामने रजनी के गाल पर एक जोरदार चांटा चढ़ दिया। चांटे की गूंज गजेंद्र के कानों तक पड़ी। गजेंद्र अपने कमरे से निकलकर बाहर आए तो उन्होंने देखा कि मालती रजनी को थप्पड़ मार रही थी। गजेंद्र ने आकर मालती का हाथ पकड़ लिया।
बस मालती, बहुत हो गया। ना तो तुम्हें अपने बेटे की मौत का गम है और ना ही तुम्हारी लाडली को।
आप मेरे बीच में मत बोलिए। आपको तो कुछ दिखाई नहीं देता है कि आपकी बहू क्या गुल खिला रही है।
मुझे दिखाई दे रहा है कि कैसे तुम्हारी बेटी अपने दोस्तों के साथ होली मना रही है, जबकि इसके भाई को गुजरे हुए एक साल भी नहीं हुआ। सारे दुख और सारी कुरीतियाँ सिर्फ़ रजनी के लिए ही क्यों?
गजेंद्र की बात सुनकर प्रीति के सारे दोस्त धीरे धीरे वहाँ से चले गए।
रजनी बहू, अपना सामान पैक कर लो। जिस घर में तुम्हारी कद्र ना हो, वहाँ एक मिनट भी नहीं रहना चाहिए। मैं तुम्हें तुम्हारे मायके छोड़ देता हूँ।
ससुर की बात सुनकर रजनी ने अपना सामान पैक कर लिया और थोड़ी देर के बाद गजेंद्र ने उसे मायके पहुँचा दिया। अरे भाई साहब, आप
हमें माफ़ कर दीजिए बहन जी। हम रजनी को वो सम्मान नहीं दे पाए जो एक लड़की को उसके ससुराल में मिलना चाहिए। रजनी की ज़िंदगी दोबारा रंगों से भर दीजिए। कोई अच्छा सा लड़का देखकर रजनी के हाथ पीले कर दीजिए। शादी में मुझे बुलाना मत भूलिएगा। मैं रजनी बेटी को आशीर्वाद देने ज़रूर आऊँगा।
इतना कहकर गजेंद्र वहाँ से चले गए और रजनी अपनी माँ सुधा के गले लग गई। चिंकी की उम्र सिर्फ़ सात साल की थी, लेकिन फिर भी वो अपनी माँ रवीना की खूब मदद करती थी। रवीना एक विधवा थी और सड़क के किनारे फुटपाथ पर सामान बेचकर अपना और चिंकी का गुजारा चला रही थी। लेकिन वक्त के साथ ये सब कर पाना उसके लिए बहुत मुश्किल हो रहा था, क्योंकि बहुत कम ही लोग उससे सामान खरीदा करते थे। रवीना के पास बेचने के लिए ज़्यादा सामान भी नहीं होता था। बस आने वाले त्योहारों के हिसाब से वो थोड़ा बहुत सामान ही खरीद पाती थी, जिन्हें बेचने के बाद भी उसे ज़्यादा बचत नहीं हो पाती थी। माँ, होली आने वाली है तो हम इस बार भी पिचकारी और रंग बेचेंगे ना? हाँ बेटा, ये थोड़े बहुत रंग और ये दो चार पिचकारी खरीद कर तो ले आई हूँ, लेकिन पता नहीं इन्हें कौन खरीदेगा हमसे।
कोई क्यों नहीं खरीदेगा माँ? होली पर तो सबको पिचकारी और रंग चाहिए होते हैं। हाँ बेटा, लेकिन बाज़ार में कितनी सारी बड़ी बड़ी दुकानें हैं और वहाँ एक से एक पिचकारियाँ और रंग भी मिलते हैं तो सारे लोग वहीं पर जाते हैं। हमारे पास तो कोई रुकता तक नहीं। माँ, तुम बिल्कुल चिंता मत करो, हमारा सारा सामान बिक जाएगा। आप देखना, और फिर हम भी खूब अच्छे से होली मनाएँगे, गुजिया बनाएँगे, पापड़ तलेंगे, और और और। अरे अरे, बस कर बिटिया, इतने सपने मत सजा। यहाँ दो वक्त के खाने के ही लाले पड़े हैं तो मैं कहाँ से ये सब कर पाऊँगी? लेकिन एक बात तो सच है, तेरा ये मुस्कुराता चेहरा देखकर मुझे भी हिम्मत आ जाती है। चल, चलते हैं और जाकर लगाते हैं अपनी दुकान। नहीं माँ, तुम रहने दो, तुम्हारी तबीयत कल से कुछ ठीक नहीं लग रही, मैं ही चली जाती हूँ। ना ना बेटी, तुझे अकेले कैसे भेज दूँ? मैं मैं बिल्कुल ठीक हूँ, चल दोनों चलते हैं। रवीना और चिंकी अपना सामान लेकर घर से बाहर निकले ही थे कि तभी अचानक रवीना को बहुत तेज चक्कर आ गया और वो ज़मीन पर गिर पड़ी। माँ माँ, क्या हो गया तुमको? माँ! चिंकी को कुछ समझ नहीं आ रहा था। उसने रवीना का माथा छूकर देखा तो उसे तेज बुखार था। ये देखकर चिंकी घबरा गई और फ़ौरन पड़ोस वाली कांता काकी को बुलाकर ले आई। चिंकी, तेरी माँ को तेज बुखार है बेटा, इसे दवाई और आराम की ज़रूरत है। काकी, <laughs> माँ माँ ठीक तो हो जाएगी ना? हाँ हाँ बेटा, तू चिंता मत कर। आ, तेरे पास कुछ पैसे हैं क्या? तेरी माँ को डॉक्टर के पास ले जाना होगा। नहीं काकी, <laughs> जो भी पैसे थे उनसे माँ ने ये रंग और पिचकारियाँ खरीद ली। इन्हें बेचकर ही हम पैसे कमाने वाले थे। अच्छा चल, कोई बात नहीं। तू ऐसा कर, इसके माथे पर ये ठंडे पानी की पट्टियाँ रखती रहना। लेकिन अगर इससे भी बुखार नहीं उतरा तो तेरी माँ को डॉक्टर के पास ही ले जाना पड़ेगा बेटा। इतना कहकर कांता काकी वहाँ से चली जाती है। चिंकी सारा दिन रवीना के माथे पर पानी की पट्टियाँ रखती रही, लेकिन रवीना का बुखार नहीं उतरा। चिंकी को समझ आ गया था कि अब उसे किसी भी तरह पैसों का इंतज़ाम करना ही होगा, ताकि उसकी माँ का इलाज हो सके। अगले दिन सुबह सुबह ही चिंकी फुटपाथ पर रंग और पिचकारी बेचने बैठ गई, लेकिन शाम तक उसके पास से कुछ भी नहीं बिका। सभी ग्राहक पास की बड़ी बड़ी दुकानों में जा रहे थे। तभी अचानक
मम्मी मम्मी, वो मुझे वो वाली पिचकारी चाहिए, दिला दो ना।
आ, बेटा रुको अभी, मैं वो सामने वाली दुकान से दिलवा दूँगी तुम्हें। खरीद लीजिए ना मैडम जी, मेरी भी कुछ कमाई हो जाएगी। सारा दिन हो गया यहाँ बैठे बैठे, कुछ भी नहीं बिका। आप एक बार देखिए तो सही, मेरे पास कितने अच्छे रंग हैं और ये पिचकारी, ये तो बाबा को पसंद भी आ गई है। ये ले लीजिए ना, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। बोलते हुए चिंकी की आँखों से आँसू साफ़ झलक रहे थे।
उस महिला का नाम सुलोचना था। उसे चिंकी पर दया आ गई और वो उससे बोली अच्छा ठीक है, लाओ दिखाओ अपनी पिचकारी। वैसे नाम क्या है तुम्हारा? मेरा नाम चिंकी है मैडम जी। ये ये लीजिए। देखिए ये पिचकारी कितनी अच्छी है। आप आप इसे ले लीजिए। सुलोचना चिंकी से वो पिचकारी और थोड़ा सा रंग खरीद लेती है और उसकी कीमत देकर वहाँ से चली जाती है। लेकिन सिर्फ़ इतने पैसे काफ़ी नहीं थे। डॉक्टर की फ़ीस भरने के लिए अभी भी चिंकी को और पैसों की ज़रूरत थी। चिंकी ने हार नहीं मानी और वो अपना सामान बेचने की कोशिश करती रही। लेकिन सुलोचना के बाद कोई भी ग्राहक उसके पास नहीं आया। अगले दिन होली थी, जहाँ हर कोई होली पर मौज मस्ती कर रहा था तो वहीं मासूम चिंकी अब भी फुटपाथ पर अपने रंग और पिचकारियाँ लेकर बैठी थी, उन्हें बेचने के लिए। तभी वहाँ से कुछ मंचलों का झुंड गुजरा और वो लोग वहीं रुककर चिंकी को घूरने लगे। चिंकी को ये सब अच्छा नहीं लग रहा था, लेकिन वो कुछ कर भी तो नहीं सकती थी। तभी वहाँ एक गाड़ी आकर रुकी और उस गाड़ी से एक महिला बाहर निकली। वो सुलोचना थी। वो चिंकी के पास गई और गुस्से से बोली, अरे चिंकी, आज होली है और तुम अब भी यहीं बैठी हो। चलो उठो यहाँ से और अपने घर जाओ। नहीं मेम साहब, मैं घर नहीं जा सकती। मेरे रंग और पिचकारियाँ अभी बिकी नहीं है। मुझे इन सबको बेचना है। तुम्हारा दिमाग तो ठीक है। देख नहीं रही हो वो लोग तुम्हें कब से घूर रहे हैं? यहाँ रहना तुम्हारे लिए खतरे से खाली नहीं है। सारा बाज़ार बंद है। तुम भी घर जाओ। जिसने जो खरीदना था वो खरीद लिया है। अब तुम्हारा सामान कोई नहीं खरीदेगा। लेकिन अगर ये सामान नहीं बिका तो मेरी माँ का क्या होगा? इतना कहकर चिंकी ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। चिंकी को रोता देखकर सुलोचना को बहुत बुरा लगा। उसने चिंकी के सिर पर हाथ रखते हुए उससे कहा, चुप हो जाओ बेटा, मुझे बताओ क्या हुआ है तुम्हारी माँ को? मैडम जी, माँ बहुत बीमार है, उसे तेज बुखार है। अरे तो उन्हें डॉक्टर के पास लेकर क्यों नहीं गई तुम? मैडम जी, मेरे पास बिल्कुल भी पैसे नहीं है डॉक्टर को देने के लिए, इसीलिए तो मैं ये सामान बेचने के लिए यहाँ बैठी हूँ। मैंने सोचा था कि ये सब बेचकर जब मुझे पैसे मिल जाएँगे तो मैं अपनी माँ को डॉक्टर के पास ले जा पाऊँगी। लेकिन अब अब मैं कैसे करूँगी ये? मेरा सामान तो कोई खरीद ही नहीं रहा। <laughs> ये कहते हुए चिंकी की आँखों से लगातार आँसू बह रहे थे। दूसरी तरफ़ सुलोचना ये देखकर हैरान थी कि जहाँ होली के मौके पर सारे बच्चे मौज मस्ती में डूबे थे तो वहीं चिंकी को तो इस सबसे कोई मतलब ही नहीं था। उसे तो बस अपनी माँ की चिंता थी। सुलोचना ने चिंकी की मदद करने का फैसला कर लिया और उससे कहा, चिंकी, तुम्हारी माँ बिल्कुल ठीक हो जाएँगी। मैं तुम्हारा ये सारा सामान खरीद लूँगी, ठीक है? सच? आप सच कह रही हैं मैडम जी, आप ये सब कुछ खरीद लेंगी?
हाँ वो क्या है ना, मैं एक अनाथ आश्रम चलाती हूँ तो ये सारा सामान मेरे आश्रम के बच्चों के काम आ जाएगा। चलो, अब ऐसा करो, ये सब कुछ समेट कर मेरी गाड़ी में रख दो और मुझे बताओ कितने पैसे हुए? आ, हाँ मैडम जी, इन सब के मिलाकर सात सौ रुपए हो गए। ठीक है, ये लो, ये रहे तुम्हारे पैसे और अब तुम मुझे अपने घर लेकर चलो। क्या? मेरे घर? लेकिन आप मेरे घर जाकर क्या करेंगी मैडम जी? क्यों? तुम्हारी माँ को डॉक्टर के पास लेकर नहीं जाना है क्या? सुलोचना की बात सुनकर चिंकी के चेहरे पर मुस्कान आ गई। वो सुलोचना को लेकर अपने घर पहुँची, जहाँ रवीना की हालत पहले से भी खराब हो गई थी। चिंकी, आ गई बेटा, आ गई बेटा, तूने कुछ खाया या नहीं मेरी बच्ची? तुम मेरी चिंता मत करो माँ, बस अब हिम्मत करके बिस्तर से उठ जाओ और चलो मेरे साथ। कहाँ चलूँ मैं? और ये मैडम जी कौन है तेरे साथ? जी, मेरा नाम सुलोचना है और मैं आपको डॉक्टर के पास ले जाने आई हूँ। डॉक्टर के पास? नहीं नहीं, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा सा बुखार है, खुद ही ठीक हो जाएगा। नहीं माँ, ठीक होना होता तो अब तक हो जाता। तुम बिल्कुल चिंता मत करो, ये मैडम जी बहुत अच्छी हैं, इन्होंने अपना सारा सामान खरीद लिया है। ये देखो, अब हमारे पास पैसे हैं, चलो अब डॉक्टर के पास चलते हैं। चिंकी के हाथों में पैसे देखकर रवीना को बड़ा सुकून मिलता है। फिर सुलोचना रवीना और चिंकी को अपने साथ अस्पताल लेकर जाती है।
हम्म आम, इनका बुखार बिगड़ गया है, इन्हें टाइफाइड हो गया है और ये कमज़ोर भी बहुत हैं, तो इन्हें हमें ग्लूकोज देना होगा और इलाज भी लंबा चलेगा।
डॉक्टर साहब, मेरी माँ वो ठीक तो हो जाएगी ना? चिंकी, घबराओ मत, तुम्हारी माँ को कुछ नहीं होगा। अब डॉक्टर साहब, आप इन्हें बढ़िया से बढ़िया इलाज दीजिए, बाकी सब मैं देख लूँगी। सुलोचना रवीना का अच्छे से इलाज करवाती है और उसका सारा खर्च भी खुद ही उठाती है, जिससे रवीना कुछ ही दिनों में बिल्कुल ठीक हो जाती है और वापस घर आ जाती है। मैडम जी, आप साक्षात भगवान बनकर आई हैं हमारे लिए। ये सोचकर ही मेरा दिल घबरा रहा है कि अगर मुझे कुछ हो जाता तो मेरी चिंकी का क्या होता। चिंकी बहुत मेहनती और हिम्मती लड़की है, बस अब जरूरत है तो उसे सही दिशा देने की। अब रवीना, अगर तुम चाहो तो मेरे अनाथ आश्रम में साफ सफाई का काम कर सकती हो, जिसके बदले तुम्हें ठीक ठाक तनख्वाह भी मिल जाएगी और चिंकी भी पढ़ लिख पाएगी। क्या मेरी चिंकी वो पढ़ सकेगी मैडम जी? सच कह रही हैं आप? हाँ, मैं उसे पढ़ाऊँगी। चिंकी अभी बहुत छोटी है, उसका बचपन इस तरह फुटपाथ पर सामान बेचकर बर्बाद नहीं होना चाहिए। मुझे भरोसा है कि वो बहुत कुछ कर सकती है।
अगले ही दिन से रवीना सुलोचना के अनाथ आश्रम में साफ़ सफ़ाई का काम करने लगी। चिंकी भी उसकी मदद करती, लेकिन उससे पहले वो खूब मन लगाकर पढ़ाई करती। सुलोचना ने जल्दी ही उसका एडमिशन एक स्कूल में करवा दिया, जहाँ चिंकी अपने सुनहरे भविष्य को सजाने लगी। फिर कई सालों के बाद, अरे चिंकी, आजा, ये डिब्बे में क्या लेकर आई है? ये गुजिया है मैडम जी, मैंने अपने हाथों से आपके लिए बनाई है। मैडम जी, आपके आशीर्वाद से मेरा सपना पूरा हो गया। इस बार की होली एक खुशखबरी के साथ आई है। मैं मैं सरकारी टीचर बन गई मैडम जी। नए सेशन से मेरी ज्वाइनिंग हो जाएगी। अरे वाह, दिल खुश कर दिया चिंकी। बहुत बहुत बधाई हो बेटा। आजा, अंदर चल। सारे बच्चे तेरा इंतज़ार कर रहे हैं। दस बार पूछ चुके हैं कि चिंकी मैडम कब आएँगी कब आएँगी। उनके लिए पिचकारियाँ और रंग तो लाई है ना? हाँ मैडम जी, मैं सबके लिए लाई हूँ। ये देखिए, चलिए सब मिलकर होली खेलते हैं।
Please subscribe this channel.